हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और रेसिपी वीडियो में, जिसमें मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ बच्चों के लिए yummy and super easy recipe pizza बनाने की। तो आप बिल्कुल सिंपल स्टेप्स फॉलो कर कर घर में 10 मिनट में एकदम फ्रेश पिज़्ज़ा तैयार कर सकते हो। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप सभी तक पहुँचते रहें। तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर बिल्कुल मिनिमम इंग्रेडिएंट्स के साथ आज हम पिज़्ज़ा बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बेस की। तो यहाँ पर जो मैंने बेस यूज़ किया है वो है आटे का बना हुआ। तो अक्सर हमें यही डाउट रहता है पिज़्ज़ा वगैरह जो चीज़ें होती हैं इनमें मैदे का बहुत इस्तेमाल होता है। तो आप बाज़ार से रेडीमेड पिज़्ज़ा बेस लेकर आइए। बाज़ार में आटा पिज़्ज़ा बेस ईज़िली मिल जाता है। तो ये आटे का बना हुआ पिज़्ज़ा बेस है। तो एक बेस अभी मैंने लिया है, यहाँ पर मैं दो पिज़्ज़ा बनाऊंगी बट अभी के लिए एक बेस मैंने यहाँ पर लिया हुआ है। साथ ही मैंने हाफ़ कप मोज़रेला चीज़ लिया है जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है फ़ाइन वाले ग्रेटर से। यहाँ पर मैंने हाफ़ टी स्पून पिज़्ज़ा मिक्स और हाफ़ टी स्पून ही चिली फ्लेक्स लिए हैं। चिली फ्लेक्स का यूज़ हम बहुत ही कम करेंगे क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं। और इसके अलावा जो हमने सीजनिंग में सब्ज़ियाँ ली हैं वो हमने ली है कैप्सिकम और टमाटो। तो कम सब्ज़ियाँ ली हैं क्योंकि बच्चों को ज़्यादा सब्ज़ियाँ वैसे भी पसंद कम होती हैं। तो यहाँ पर मैंने टमाटो और कैप्सिकम को इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। तो बिल्कुल आ, सिंपल सा पिज़्ज़ा अब हम यहाँ पर बना के तैयार करने वाले हैं। तो ये हो गए हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। सो, दोस्तों यहाँ पर हम तैयार करने वाले हैं पिज़्ज़ा सॉस, क्योंकि मेरे पास अभी घर में पिज़्ज़ा सॉस अवेलेबल नहीं था। तो पिज़्ज़ा सॉस बनाने के लिए मैं टमाटो केचप ले रही हूँ जो हम सबके घर में इजीली अवेलेबल हो जाता है। तो यहाँ पर तकरीबन दो चम्मच के करीब मैं टमाटो केचप लूँगी और इसके अंदर हम थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स को डालकर मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर जो हमने पिज़्ज़ा सीजनिंग ली थी उसमें से वन फोर टी स्पून मैंने इस सॉस में डाल दी है और बिल्कुल दो पिंच के करीब ही हम यहाँ पर चिली फ्लेक्स लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और देखिए हमारा इंस्टेंट पिज़्ज़ा सॉस बनकर तैयार हो गया है। अगर आपके पास घर में पिज़्ज़ा सॉस अवेलेबल ना हो तो आप इस तरह से पिज़्ज़ा सॉस बनाएं, ट्रस्ट मी बहुत टेस्टी लगता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने ले लिया है ये ग्रिल स्टैंड जिस पे हम पिज़्ज़ा बेक करने वाले हैं। तो डायरेक्ट हम पिज़्ज़ा की पूरी सीजनिंग इस पर रख कर ही करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये बेस रख लिया है। बेस के ऊपर हम अच्छे से पिज़्ज़ा सॉस अप्लाई कर देंगे। आ, बिल्कुल किनारों तक अच्छे से आ, पूरे इवनली सरफेस पर पिज़्ज़ा सॉस को हमने अप्लाई करना है।
और जैसे ही पिज़्ज़ा सॉस अप्लाई हो जाएगा, इसके बाद हम बाकी की सीजनिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है चीज़। चीज़ को हम आ, हमारे ऊपर हम कितनी क्वांटिटी में डालना चाहते हैं, तो मैंने ये चीज़ डाल दिया है। किनारों पर थोड़ा सा चीज़ अप्लाई कम करें, अदरवाइज़ क्या होगा कि जब चीज़ मेल्ट होगी तो किनारों से वो गिर जाएगी। और चीज़ डालने के बाद यहाँ पर हम अपने टमाटो और कैप्सिकम को मैं अच्छे से फिल कर दूँगी पिज़्ज़ा पर। और इनको जब हम अच्छे से लगा देंगे, आप देखिए हमारा पिज़्ज़ा कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा चीज़ की टॉपिंग और करूँगी। अगेन चीज़ की क्वांटिटी आपके ऊपर डिपेंड करती है, बच्चों को आप कितना चीज़ पसंद है उस हिसाब से। अब यहाँ पर माइक्रोवेव ऑन कर लिया है मैंने और मेरे माइक्रोवेव में पिज़्ज़ा के लिए auto cook menu already available है। तो मैं क्या करूँगी, बस ये ग्रिल स्टैंड मैंने रख दिया है और इसको मैं ऑटो कुक होने के लिए रख दूँगी। जो भी आपके माइक्रोवेव की सेटिंग है उस हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। और बस देखिए कुछ ही मिनटों में हमारा पिज़्ज़ा जो है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो बस हम माइक्रोवेव के स्टॉप होने का वेट कर लेते हैं और बस हमारा पिज़्ज़ा जो है वो इंस्टेंटली रेडी होने वाला है। तो बस दोस्तों एक मिनट पहले यहाँ पर मैंने माइक्रोवेव को ऑफ़ कर दिया था और पिज़्ज़ा को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा पिज़्ज़ा एकदम कुक हो गया है, चीज़ जो है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और कितना ज़्यादा यमी और डिलीशियस लग रहा है। तो इसको अब हम धीरे से निकाल लेंगे। हमें ध्यान रखना होगा ये काफ़ी गर्म होगा तो हमें इसे सावधानी से निकालना है। तो इसको मैं निकाल लेती हूँ। और ये देखिए दोस्तों कितना ज़्यादा अच्छा हमारा पिज़्ज़ा बनके तैयार हो गया है और बिल्कुल फ्रेश इंग्रेडिएंट्स से हमने बनाया है। बहुत ही कम समय में आप इस तरह के स्नैक्स बच्चों को दे सकते हैं। बच्चे भी एक तरह का खाना खा खा के बोर हो जाते हैं तो कभी-कभी हमें उन्हें बिंज ईटिंग ज़रूर करने देना चाहिए। तो बस इसको मैंने कर लिया है इस प्लेट में ट्रांसफ़र। इसके ऊपर हम थोड़ी सी सीजनिंग डाल देंगे पिज़्ज़ा की और बिल्कुल हाफ पिंच के करीब आप चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं। अगर आपके बच्चे चिली फ्लेक्स या चिली वगैरह बिल्कुल भी नहीं खाते हैं तो आप इस स्टेप को टोटली स्किप कर दीजिए। और चलिए अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम ही फ्रेश बना था दोस्तों। मैं आप सभी को ज़रूर सजेस्ट करूँगी कि एक बार इसे पिज़्ज़ा को बनाइए, खाइए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो दोस्तों अगर इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप सभी से मिस ना हो।
Audio Jungle.